हेलो फ्रेंड्स, तो आपका स्वागत है Arduino सीरीज़ के नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम Arduino I D E का software installation देखेंगे। मैं इतना तो श्योर हूँ आपको Arduino के बारे में पता चला होगा हमारे लास्ट वीडियो से। अगर आपने नहीं देखा है अभी तक तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आपके मन में ये क्वेश्चन ज़रूर आया होगा कि ये Arduino तो ठीक है, लेकिन ये I D E क्या होता है। तो चलिए पहले हम I D E के बारे में जान लेते हैं। तो I D E का full form integrated development environment होता है। I D E एक software एप्लीकेशन है जो डेवलपर को जो भी बेसिक नेसेसरी टूल होता है प्रोग्रामिंग के लिए वो प्रोवाइड करता है, जैसे कि source code editor for writing code, compiler for compilation, debugger for finding errors and run option for running the program. ये हो गया I D E के बारे में। तो चलिए अब software installation देखते हैं। तो आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है Arduino. जो आपको फर्स्ट ऑप्शन दिखेगा Arduino करके, उसे क्लिक करना है। Arduino में आने के बाद आपको software ऑप्शन पे क्लिक करना है। software ऑप्शन पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, जिसमें आपको डाउनलोड पे जाना है। तो आपको राइट साइड में नीचे डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम के ऑप्शन दिखेंगे। जैसे कि मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम विंडो का है तो मैं उसको क्लिक करूँगा और जस्ट डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करने पे आपका software डाउनलोड हो जाएगा। जैसे कि हमारा software डाउनलोड हो चुका है, तो चलिए अब सेटअप कर लेते हैं। जैसे कि मैंने पहले से सेटअप कर लिया है तो मुझे फिर से सेटअप करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब software एप्लीकेशन को ओपन करके देखते हैं। तो ये हमारा Arduino का डैशबोर्ड है। जैसे कि आप ऊपर स्केच देख सकते हैं, जो हम लोग प्रोग्रामिंग Arduino में करते हैं उसको Arduino की लैंग्वेज में स्केच कहते हैं। ये हमारा Arduino का मेन्यू बार है, जिसमें आपको file, edit, sketch, tool, help के ऑप्शन मिलेंगे। फाइल में आपको न्यू, ओपन, ओपन रिसेंट, जिसमें आपको आपके रिसेंटली परफॉर्म प्रोजेक्ट मिल जाएंगे। स्केच बुक, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल जिसमें आप Arduino सिमुलेटर आपको सैम्पल्स ऑफ कोड प्रोवाइड करता है। एडिट में आपको रेडो, अंडो और भी ऑप्शन मिलेंगे। स्केच में आपको वेरीफाई और कंपाइल, ये एक सिंटैक्स और कमांड्स को चेक करते हैं कि सही है कि नहीं। अपलोड का ऑप्शन मिलेगा, जिससे आप आपने जो भी अभी तक कोड परफॉर्म किया है उससे आप यू एस बी केबल के थ्रू Arduino में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इंक्लूड लाइब्रेरी, तो अगर आप कोई सेंसर और मॉडल इंटरफेस कर रहे हैं Arduino के साथ तो उसके कुछ कमांड्स होते हैं जो Arduino में रन करवाने होते हैं, बट वो कमांड्स Arduino के साथ नहीं आते हैं। उनका एक लाइब्रेरी होता है जो हमें डाउनलोड करना होता है और उस लाइब्रेरी को डाउनलोड करने के बाद आपको Arduino के लाइब्रेरी फोल्डर में ऐड करना होता है। टूल में आपको सीरियल मॉनिटर का ऑप्शन मिलेगा, जिससे आप Arduino को मैसेज सेंड भी कर सकते हैं और उससे मैसेज रिसीव भी कर सकते हैं थ्रू यू एस बी पोर्ट और wireless media. Serial plotter analog and digital output value को ग्राफ के फॉर्म में रिप्रेजेंट करता है। बोर्ड, इसमें हम वो बोर्ड को सिलेक्ट करते हैं जिस पे हम अभी परफॉर्म कर रहे हैं। जैसे कि मैं हम अभी Arduino ऊनो पे परफॉर्म कर रहे हैं तो हम उस मॉडल को सिलेक्ट कर लेंगे। प्रोग्रामर, हमें किस इन्वायरमेंट में प्रोग्राम करना है हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ये बाय डिफ़ॉल्ट एवरेस्ट एम के एल एल पे सिलेक्टेड होता है। वन बूट लोडर, इसको क्लिक करते ही हमारा कोड एग्जीक्यूट होने लगता है। ये हमारा सोर्स कोड एडिटर है जिसमें हम प्रोग्राम टाइप करने वाले हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, and hit the bell notification for latest update.